टोलीवुड का दिल्मा भारत के साथ साथ अब पूरी दुनिया में फेमस हो गया है। इन फिल्मों की कहानी नहीं बलकि इनकी कलापकार भी पूरे भारत में लोग प्रियता पा रहे है। इस वीडियो में हम एक ऐसे ही एक्ट्रेस की बात करेगे जोके नीथि अग्रवाल है इनकी सफलता की कहानी का राज आज हम इस वीडियो में जानेगे। इस कहानी की सरुवात होती है 17 अगस्त 1993 को जब है दबर में रहे एक मारवाडी परिवार में निथी अग्रवाल का जन्म हुआ इनके पीता का नाम राचे सब्रवार और माता का नाम और मां का नाम इंदो अग्रवाल है निथी ने अपने पढ़ाई बेंगलोर से की है उन्होंने अपने हाई स्कूल की पढ़ाई बेंगलोर के विज्ञानी के तन नाम की स्कूल में की थी जमकी बैंगलोर की ही एक स्कूल से बिजनेस मेनेचर का कोस्त किया था एक्टिंग और मोडलिंग के अलावा इनहीं एक ट्रेंड, बेलेर, कथकली, कथकली डान्सर और बेली डान्सर भी है कहेरा जाता है कि निती की हिंदी के अलावा अथक कनड और तेलो गुबासा में भी अच्छी पकड है बोलीवुड में आने से पहले वो मोडलिंग किया करती थी चोदा में वो एक सोब की फाइनलिस्ट रही थी जो की डांसिंग और सिंगिंगा था फेसंसो ने निती के फिल्मों में आने के दर्वाजे खोल दिये और वर्से 24 में टाइगर स्टोप के अपोजिट फिल्म के फिल्म मुन्ना माइकल में अपने करियर की सरुआत फिल्मों में की वोक्स ओपिस में तो नहीं चली लेकिन फिल्में निधी के डान्स और एक्टिंग को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया बता यह जा रहा है कि मुन्नमाइकल के फिल्म में फिमेल एक्टरेस के लीडर रोल के लिए 300 लोगों ने ओडिसन दिया था जिन में निधी अग्रवाल को चोईस किया गया था इस फिल्म के बाद इन्होंने तेलोगो फिल्म इंडर्स्ट्री में रोल किया था और नोवेंबर 2018 में इनके पहली फिल्म जोके तेलोगो थी सेविगी सेच्चु गूग नाम की फिल्म तेलोगो में रिलीज हुई इन फिल्म में नागा चेतनियो आर मांधवान जैसे एक्ट्रेस भी थे एक सफल फिल्म रहे थी वो 14 करोड के बजेट में 14 करोड की इस फिल्म में भी 120 वर लगभग 200 करोड का बिजनेस किया था कुछ महिनों बाद जन्वरी 2019 में कुछ महिनों बाद इनकी दूसरी वोलिवुड फिल्म मिस्टर मजनों रिलीज हुई इन फिल्म में उन्होंने मसूर टोलिवुड सुपरस्टा नागर जुन के बेटे अक्किनेनी के साथ नजर आई थी अकिन फिल्मों ने बोक्स ओफिस पर जबर दस्ट सपलता हजिल की थी वर्स 2019 में भी उनकी एक और फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था आई स्मार्ट संकर एक सपल फिल्म रही थी बोक्स ओफिस पर ये फिल्म सो दीन से ज्यादा चली थी आने वाली फिल्मों में यह कई साउट फिल्मों में नजर आने वाली है उन्में से दो रोल अक्षर कुमार के ओपोसित नजर आएगी उन्में से उनके पास दो फिल्म रोल भी है और हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करे और सब्सक्राइब करे हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करे और सब्सक्राइब करे